नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ कि आप सब अपना ध्यान रख रहे होंगे। तो दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपके लिए लेकर आई हूँ tutorial on this colourful yet glam eye look. आशा करती हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छी लगेगी। अगर आपको जानना है कि मैंने इस I look को कैसे क्रिएट किया है, then let's get started.
जो राइट I है उस पर ऑलरेडी मैंने आई शेडोज़ अप्लाई कर रखे हैं। अगर आपको जानना है कि राइट I पर जो मैंने आई शेडोज़ यूज़ किए हैं वो कौन से हैं, तो आप मेरी पिछली वीडियो को ज़रूर से देखिएगा। इस वीडियो में मैं सिर्फ अपनी लेफ़्ट आई पर आई शेडोज़ को अप्लाई करके दिखाने वाली हूँ। तो फ़िलहाल मैं LA Girl Pro का पीच कलर करेक्टर अच्छे से ब्लेंड कर रही हूँ और अब हम लॉरियल का true match concealer in the shade fair light use कर रहे हैं और अब मैं कंसीलर को अच्छे से ब्लेंड कर रही हूँ अमेज़ोन का ब्रश यूज़ करके। बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है कि आप अच्छे से कलर करेक्शन करें और उसके बाद अप्लाई करें कंसीलर को। इससे क्या होता है कि जो डार्कनेस है वो कैंसिल आउट हो जाती है और उसके ऊपर कंसीलर बहुत अच्छा दिखता है, अदरवाइज़ ग्रे कास्ट दिख सकता है। फ़िलहाल मैं कंसीलर को सेट करने के लिए यूज़ कर रही हूँ मेबलिन का fit me loose powder in the shade medium. आज की वीडियो में हम मेकअप रेवोल्यूशन का ये वाला पैलेट यूज़ करेंगे और बहुत ही अच्छा और कलरफुल पैलेट है। मैं फ़िलहाल अपनी आईलिड पर अप्लाई कर रही हूँ एक वाइट बेस। ये है निक्स की jumbo eye pencil in the shade milk. अब मैं रिंग फिंगर की मदद से प्रोडक्ट को अच्छे से ब्लेंड कर रही हूँ और एजेस को स्मूथन कर रही हूँ। इस ब्राइट ग्रीन आई शेडो को मैंने लिया है मॉर्फे के आई शेडो ब्रश पर और इस आई शेडो को मैं अपनी आउटर we पर अप्लाई कर रही हूँ। एजेस को अच्छे से ब्लेंड कर रही हूँ। मैं धीरे धीरे करके इस आई शेडो को रीअप्लाई कर रही हूँ। किसी भी कलरफुल I look के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आपका आई बेस जो है वो अच्छा हो, ताकि जो कलरफुल आई शेडोज़ हैं वो उभर कर दिखें। अगर आपके पास निक्स का jumbo eye pencil in the shade milk नहीं है तो आप अपनी स्किन टोन से दो तीन टोन लाइटर कंसीलर यूज़ कर सकते हैं। अब मैं अपना फेवरेट फ्लैट ब्रश यूज़ कर रही हूँ। ये है वेट एंड वाइल्ड का फ्लैट आई शेडो ब्रश। इस ब्रश की मदद से मैंने ब्राइट पिंक आई शेडो को पिक किया है और अपनी inner half of the lid पर अप्लाई कर रही हूँ इस आई शेडो को। एक्सेस को हमेशा टैप ऑफ किया कीजिए और अदरवाइज़ आपको बहुत ज़्यादा फॉल आउट का सामना करना पड़ सकता है। मैं फ़िलहाल पिंक आई शेडो को अच्छे से अप्लाई कर रही हूँ वाइट बेस के ऊपर। और बहुत अच्छी बात यह है इस वाइट बेस की कि ये बिल्कुल भी हैवी फील नहीं होता है, बिल्कुल भी पता नहीं चलता है कि आपने कुछ अप्लाई कर रखा है। एटलीस्ट मैं कम क्वांटिटी यूज़ करती हूँ, मे बी इसलिए मुझे ऐसा लगता है। और मैं आपको बताना चाहूँगी कि मैंने इस ब्रश को क्यों पिक किया। ये ब्रश बहुत ही ज़्यादा अच्छा है और मैं प्रिसाइसली आई शेडो को अप्लाई कर पा रही थी, इसलिए मैंने इसे पिक किया। अब हम ग्लिटर प्राइमर यूज़ कर रहे हैं। ये है निक्स का ग्लिटर प्राइमर। इसे मैं अपनी one third of the lid पर अप्लाई कर रही हूँ मॉर्फे के फ्लैट आई शेडो ब्रश की मदद से।
ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट स्टेप है इस I look के लिए, क्योंकि हम आज एक मेटालिक सिल्वर आई शेडो को यूज़ करने वाले हैं, तो कम फॉल आउट का सामना करना पड़े इसलिए हम ग्लिटर प्राइमर अप्लाई कर रहे हैं। और ये जो मेटालिक आई शेडो है वो भी उभर कर दिखे इसलिए भी हम इसे यूज़ कर रहे हैं। तो बहुत सारे अच्छे फ़ायदे हैं एक ग्लिटर प्राइमर को यूज़ करने के। हम सिल्वर आई शेडो को उस एरिया पर अप्लाई कर रहे हैं जहाँ पर हमने ग्लिटर प्राइमर को अप्लाई किया था, और अच्छे से हम इसे अप्लाई कर रहे हैं। एक्सेस को मैंने फिर से टैप ऑफ किया है ताकि फॉल आउट कम हो। अब मैं पिंक आई शेडो को ले रही हूँ और इसे मैं एग्जैक्टली क्रीज पर अप्लाई कर रही हूँ और ध्यान रख रही हूँ कि सिल्वर आई शेडो के ऊपर ना अप्लाई करूँ, इसलिए मैं इस प्रिसाइज ब्रश को यूज़ करती हूँ। I absolutely enjoy creating colourful eye looks और मुझे आज का आई लुक तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा है। तो अब हम ग्रीन आई शेडो को रीअप्लाई करेंगे। हम सिल्वर आई शेडो के साथ ग्रीन आई शेडो को अच्छे से ब्लेंड करेंगे और पिंक आई शेडो पर भी हम थोड़ा सा ग्रीन आई शेडो अप्लाई करके ओवरऑल एजेस को सॉफ्टन कर रहे हैं। अब मैं मॉर्फे का स्मॉल प्रिसीजन ब्रश यूज़ कर रही हूँ। ये फ्लैट ब्रश है, इसे मैं यूज़ कर रही हूँ सिल्वर आई शेडो को रीअप्लाई करने में और क्रीज पर मैं काफ़ी क्रिस्प लाइन चाह रही थी इसलिए मैंने इस छोटे ब्रश को यूज़ किया है। आज हम काफ़ी ड्रामेटिक विंग लाइनर ड्रॉ करने वाले हैं, तो मैं यूज़ कर रही हूँ शीन का होल्ड लाइव आईलाइनर। अब मैं यूज़ करने वाली हूँ एक ब्लैक काजल, तो ये है मेबलिन का कोलोसल काजल, काफ़ी पॉपुलर प्रोडक्ट है ये और मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा कि आपने इस प्रोडक्ट को कभी ट्राई किया हुआ है या नहीं। अब मैं Makeup Revolution के Euphoria पैलेट में से सिल्वर आई शेडो को ले रही हूँ मॉर्फे के पेंसिल ब्रश पर और inner half of the lower lash line पर मैं सिल्वर आई शेडो को अच्छे से अप्लाई कर रही हूँ। Don't worry, मैंने बिल्कुल भी प्रेशर अप्लाई नहीं किया था। देखिए मेरा ब्रश जो है मैंने कहाँ पर पकड़ रखा है, तो बहुत ही अच्छे से और हल्के हाथों से मैंने प्रोडक्ट को अप्लाई किया है। अब हम लैशेज़ को कर्ल कर रहे हैं। अब हम मस्कारा अप्लाई करेंगे, तो मैं यूज़ कर रही हूँ अपना करंट फेवरेट मस्कारा जो कि है मैक कॉस्मेटिक्स का extreme dimension three D black lash mascara. ये मस्कारा मुझे अच्छा लगा इसलिए मैं इसे रेगुलरली यूज़ कर रही हूँ। अब मैं यूज़ कर रही हूँ एवॉन की मोका लिपस्टिक। ये ब्राउन लिपस्टिक है, इसके ऊपर हम अप्लाई करेंगे मेबलिन का lip gradation lip crayon in the shade mauve one. ये बहुत ही प्यारा शेड है। तो कुछ ऐसा दिखता है आज का हमारा eye look. Overall eye look बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगा मुझे। आप मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। और मैं फिर से दोहराना चाहूँगी कि मेरी जो राइट I पर मैंने आई शेडोज अप्लाई कर रखे हैं उस पर ऑलरेडी एक वीडियो फिल्म कर रखी है मैंने, वो आप ज़रूर से देखिएगा, अदरवाइज़ मैं उसको लिंक कर दूँगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। काफ़ी वाइब्रेंट है ना ये I look और मेकअप लुक जो है वो काफ़ी सटल लग रहा है और आइज़ मुझे बहुत ही ज़्यादा प्यारे लग रही हैं।
तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो। आशा करती हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरा कंटेंट पसंद आ रहा है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल बटन पर क्लिक करें ताकि जब भी मैं नई वीडियो को अपलोड करूँ तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। इसी के साथ मैं इस वीडियो को ख़त्म करती हूँ और आशा करती हूँ कि आप सब अपना ध्यान रखेंगे। मैं जल्द ही मिलती हूँ अपनी अगली वीडियो में। Take care, bye bye.